अस्सलामुअलैकुम everyone, I hope you all are fine. आज का जो हमारा टॉपिक है डिस्कशन का वो है gastrulation in mammals. So let's start our topic. Mammals में gastrulation का प्रोसेस किस तरह से होता है? mammals में gastrulation का प्रोसेस इम्प्लांटेशन के जो है वो बाद स्टार्ट हो जाता है। इम्प्लांटेशन इसमें किस तरह से होती है? इम्प्लांट करने के बाद जो जब फर्टिलाइजेशन होती है तो उसके बाद जो स्टेज आती है वो होती है क्लीवेज की। क्लीवेज में बेसिकली सेल्स की डिवीजन होती है और ब्लास्टोमियर्स फॉर्म होते हैं, ठीक है। अब ये जो है ये एक यूट्रस की वॉल है, इसके साथ आकर ब्लास्टूला अटैच हो जाता है। अब ये जो ब्लास्टूला होगी इसकी दो लेयर्स होंगी। सबसे पहले जो लेयर होगी ये वाली लेयर होगी जो आउटर मोस्ट लेयर होगी इसकी ब्लास्टोमियर्स की, हम उसे बोलेंगे ट्रोफोब्लास्ट। इस लेयर को हम बोलेंगे ट्रोफोब्लास्ट। और एक लेयर इसके अंदर होगी जिसमें सेल जो होंगे वो इकट्ठे होंगे, ग्रुप की फॉर्म में होंगे सेल, इसे हम बोलेंगे इनर सेल मैस। तो क्या होगा बेसिकली जो ट्रोफोब्लास्ट होंगे ना वो एंजाइम रिलीज़ करेंगे। एंजाइम जो है वो रिलीज़ करेंगे तो क्या होगा, ये जो ब्लास्टूला है ना तो ये यूट्रस की वॉल के अंदर जो है वो डंस जाएगा, अंदर की तरफ मूव करेगा, यानी इसके टिश्यूज़ को डिग्रेड किया जाता है। जब इसके टिश्यूज़ को डिग्रेड किया जाता है कुछ टाइम के बाद जो है एंडोमेट्रियम की दोबारा लेयर फॉर्म हो जाती है इसके ऊपर, ठीक है। पहले क्या था, सेल जो थे वो अंदर की तरफ मूव किए और कुछ देर के बाद एंडोमेट्रियम की जो लेयर है वो दोबारा फॉर्म हो गई, ठीक है। इस तरह से जो है ये प्रोसेस जो है वो इम्प्लांटेशन का स्टार्ट हो जाता है और ये जो लेयर फॉर्म होती है इस लेयर को बोलते हैं एंडोमेट्रियम। मैंने इसमें बताया दो लेयर्स थी ब्लास्टूला की, एक ब्लास्टोमियर्स की आउटर लेयर थी जिसे ट्रोफोब्लास्ट बोलते थे और एक इनर लेयर थी जिसके अंदर सेल जो थे वो एग्रीगेट हुए हुए थे। अब जो नेक्स्ट लेयर आएगी वो किस तरह से होगी कि जो ट्रोफोब्लास्ट होगा ना बेसिकली इसी से क्या होगा, कोरियोन एक फॉर्म होगी, लेयर फॉर्म होगी, कोरियोन की लेयर फॉर्म होगी ये वाली एक। तो जो बेसिकली जो एम्ब्रियो फॉर्म होना है ना वो ये इनर मैस ऑफ सेल से एम्ब्रियो फॉर्म होगा, इस ट्रोफोब्लास्ट लेयर से फॉर्म नहीं होगा, इस इनर सेल मैस से जो है वो एम्ब्रियो फॉर्म होगा। तो इससे क्या होगा कि जो है दो लेयर्स बनेंगी, एक लेयर जो बनेगी वो हाइपोब्लास्ट होगी और एक जो लेयर बनेगी वो एपीब्लास्ट की लेयर होगी। हाइपोब्लास्ट की लेयर से जो है वो नेक्स्ट कैविटी डेवलप होगी और एपीब्लास्ट की लेयर से भी जो है वो नेक्स्ट कैविटी डेवलप होगी। पहले जो है फर्स्ट स्टेज में क्या होता है कि आर्चेंटेरोन जो है वो फर्स्ट कैविटी जो है जो ब्लास्टोसील कैविटी होती है वो फॉर्म होती है। नेक्स्ट जो है इसमें दो फॉर्म हुई लेयर्स, हाइपोब्लास्ट और एपीब्लास्ट, और नेक्स्ट इनसे जो है वो कैविटीज़ फॉर्म होंगी। अब जो है ये सेल जो है इनसे जो कैविटीज़ फॉर्म होंगी ये सी diagram में दिखाई गई हैं, इनसे ये दो कैविटीज़ फॉर्म हुई हैं। एक है आ, ये जो हाइपोब्लास्ट होगा ना ये एंडोडर्म बनाएगा और जो एपीब्लास्ट होगा वो एक्टोडर्म बनाएगा। इनके मिड में लेयर फॉर्म होगी मीजोडर्म, ठीक है। तीन जर्मिनल लेयर्स फॉर्म होती हैं, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीजोडर्म, जो बेसिकली रोल प्ले करती हैं gastrulation के अंदर और डिफरेंट बॉडी के ऑर्गन्स फॉर्म करती हैं, कंप्लीट एम्ब्रियो फॉर्म हो जाता है gastrulation के प्रोसेस के थ्रू, ठीक है। तो अब जो है इससे जो लेयर फॉर्म होगी वो एम्बिलिकल वेसिकल फॉर्म होगी। जो कैविटी इससे फॉर्म होगी हाइपोब्लास्ट से वो एम्बिलिकल वेसिकल कैविटी फॉर्म होगी, और जो एपीब्लास्ट से लेयर फॉर्म होगी, जो कैविटी फॉर्म होगी वो होगी एमनियोनिक कैविटी। एम्बिलिकल वेसिकल और एमनियोनिक कैविटी ये दोनों इससे फॉर्म होगी। और जो ये जो कोरियोन लेयर है, ट्रोफोब्लास्ट किसमें फॉर्म हुई, कोरियोन के अंदर, और कोरियोन जो है वो नेक्स्ट क्या फॉर्म करेगी, कोरियोन से नेक्स्ट फॉर्म होगा जो है वो प्लेसेंटा भी इससे जो है वो फॉर्म हो जाएगा। अब जो है मैंने जैसे कि बताया कि हाइपोब्लास्ट से जो है वो एंडोडर्म फॉर्म होगी और एपीब्लास्ट से एक्टोडर्म फॉर्म होगी। अब ये जो कैविटी फॉर्म हुई थी एम्बिलिकल वेसिकल, अब इसे देखो एंडोडर्म फॉर्म हो गई और ये जो एमनियोनिक कैविटी थी उसे एक्टोडर्म फॉर्म हो गई। इसके दरमियान में जो लेयर फॉर्म हुई वो मीजोडर्म की लेयर थी, जिसे फिर डिफरेंट जो है वो ऑर्गन्स जो हैं वो फॉर्म होंगे और एक कंप्लीट एम्ब्रियो की फॉर्मेशन होगी। और जो कंप्लीट एम्ब्रियो की फॉर्मेशन होगी वो इस इनर मैस ऑफ सेल, जो सेल्स एग्रीगेट किए गए हैं उनसे होगी, ये ट्रोफोब्लास्ट वाले सेल से फॉर्म नहीं होगी। सो इससे जो है वो प्लेसेंटा भी फॉर्म हो गया। नेक्स्ट जो है वो लेयर्स किस तरह से फॉर्म हुई, अब ये जो लेयर्स हैं वो इस तरह से मैनेज हुई कि ये जो दरमियान वाली लेयर्स नज़र आ रही है ये मीजोडर्म की है और ये जो है ये umbilical vesicle amniotic cavity means ectoderm, endoderm और मीजोडर्म, ये तीन लेयर्स इससे जो है वो फॉर्म हो गई। और इनका जो फेट है वो वो भी बताती हूँ मैं कि क्या क्या इससे नेक्स्ट जो है वो फॉर्म होगा। बेसिकली यही प्रोसेस होता है mammals में gastrulation का कि किस तरह से जो है वो क्लीवेज के प्रोसेस के बाद ब्लास्टूला फॉर्म हुआ, ब्लास्टूला के बाद जो नेक्स्ट स्टेज होगी वो gastrulation होगी। Gastrulation में तीन जर्मिनल लेयर्स फॉर्म होंगी और वो जो तीनों जर्मिनल लेयर्स होंगी वो रोल प्ले करेंगी डिफरेंट ऑर्गन्स फॉर्म करने में। और जो एम्ब्रियो फॉर्म होगा वो इनर सेल मैस से दो लेयर्स बनी, दोनों लेयर से जो है वो डिफरेंट कैविटीज़ फॉर्म हुई। उन दोनों डिफरेंट कैविटीज़ से जो है वो बेसिकली हमारे पास वो लेयर आई जो जिसकी हम हमें ज़रूरत थी और जो है वो नेक्स्ट जो है वही अपना रोल प्ले करेंगी, ठीक है। अब हमारे पास एंडोडर्म, एक्टोडर्म और मीजोडर्म आ चुकी है। अब नेक्स्ट जो है इनसे भी जो है वो नेक्स्ट फॉर्म होंगी। जो एक्टोडर्म होती है उससे बेसिकली फॉर्म होता है नर्वस सिस्टम। नर्वस सिस्टम में क्या आ जाता है, ब्रेन आ जाता है, स्पाइनल कॉर्ड आ जाता है, ठीक है। इसमें ये चीज़ें फॉर्म होंगी, skin, hair, epithelial skin, epidermal skin की लगा लो, हेयर की लगा लो, ये सारे जो हैं वो इससे फॉर्म होंगे एक्टोडर्म से। जो मीजोडर्म लेयर होती है इससे बेसिकली फॉर्म होते हैं मस्क्यूलोस्केलेटल सिस्टम, सारे मसल सिस्टम, स्केलेटल सिस्टम, और नेक्स्ट जो है cardiac vascular system, urinary system जो है मीजोडर्म से फॉर्म होंगे। और जो हो जाएगा नेक्स्ट जो है वो एंडोडर्म एंडोडर्म जो होती है वो इंटरनल लेयर होती है और इससे जो है वो फॉर्म होते हैं लीवर, पेंक्रियाज और एपिथेलियल लाइनिंग बहुत से टिश्यूज़ की जो है इसके, इससे फॉर्म होती हैं। बेसिकली ये था प्रोसेस Gastrulation का mammals के अंदर कि किस तरह से जो है वो mammals में Gastrulation होती है और Gastrulation का प्रोसेस सारा जो है वो डिस्कस किया। इन diagram के थ्रू जो है आ, हम प्रॉपर इसे जो है वो थीरी में लिख सकते हैं कि किस तरह से पहले कौन सी स्टेज आई, नेक्स्ट कौन सी स्टेज आई और फिर उसके बाद Gastrulation स्टार्ट हो गई। फर्स्ट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेज होती है इसमें Gastrulation की mammals के अंदर वो यही स्टेज थी कि जो है सबसे पहले इम्प्लांटेशन होगी, यानी एक यूट्रस की वाल के साथ आकर ब्लास्टूला अटैच हो जाएगा। अब जो ट्रोफोब्लास्ट होती है, जो उसकी आउटर लेयर होगी, वो कुछ एंजाइम जो है वो रिलीज़ करेगी। वो जो एंजाइम होंगे वो इसकी वॉल को जो है ना वो क्या करेंगे कि जो ब्लास्टूला होगा वो अंदर की तरफ मूव करेगा, इन्वेगिनेट करेगा अंदर की तरफ। जब अंदर की तरफ करेगा तो कुछ देर के बाद एक और लेयर फॉर्म होगी एंडोमेट्रियम की, एंडोमेट्रियम की एक और लेयर फॉर्म होगी और जो है वो इसे कवर कर देगी। नेक्स्ट जो है फिर इस तरह से जो है जो नेक्स्ट एम्ब्रियो फॉर्म होना है वो इसी लेयर से फॉर्म होना है और जो एंडोमेट्रियम की लेयर जो है वो है। नेक्स्ट जो है कोरियोन लेयर्स होगी, कोरियोन लेयर जो होगी उससे जो है प्लेसेंटा फॉर्म होगा और नेक्स्ट जो है प्रोसेस स्टार्ट होगा। नेक्स्ट जो है हाइपोब्लास्ट एपिब्लास्ट सेल बने, हाइपोब्लास्ट और एपिब्लास्ट से जो है इनकी बेसिकली कैविटीज़ फॉर्म हुई और वो कैविटीज़ जो हैं वो रोल प्ले करेंगी for the formation of the germinal layer. Three germinal layers, ectoderm, endoderm, mesoderm. And जब इनमें जो है एक्टोडर्म, एंडोडर्म, मेसोडर्म फॉर्म हुई तो हमारा बेसिकली एम जो है Gastrulation का वो ठीक जा रहा है कि हमें तीन लेयर्स की फॉर्मेशन ज़रूरी थी जिससे नेक्स्ट जो है वो ऑर्गन्स फॉर्म हो सकें। सो ये जो है प्रोसेस Gastrulation का था mammals के अंदर। आई होप सो कि आपको ये वीडियो जो है वो समझ में आई होगी। Thank you.